नमस्कार मैं गिरिश के सरवाने गिप्स डाट इन में आपका स्वागत है आई ये आप लोग दिखाते हैं इस हब्ते की तमाम क्रेम की बड़ी खबरें राजधानी के आजाच्चों खाने में 14-15 जुलाई की दर्मियानी राद शराब दुकानों से पैसा कलेक्शन का रॉलाउट रहे राइटर कंपनी के एरिया मैनेजर से 31 लाख रुपए लूट की वारदात को क्राइम ब्राइंज पुलिश ने महाच 90 गंटे की भीतर सुल जाने में कामयावी हासिल की है लूट के आरोप में पुलिश ने 6 बदमासों को राइपूर और जगदल्पूर से गिरफतार किया है लूटे औरेओं के कब जेसे पुलिश ने 26 लाख रुपए नगदी शहित एक एर पिश्टल लूट में इस्तिमाल की गई कार को भी जब से कर लिया है लूट की घटना को अंजाम देने वाले सभी बदमास गहरे दोस्त बताय जा रहे हैं मामले का खुलासा करते हुए आईजित कजीब गुपता और एसेस्पि अमरेश मिस्रा ने बदमासु द्वार घटना को कैसे अंजाम दिया इस संबन में विस्तार से जानकारी दी इसके आरहा पुलिस ने कैसे बदमासों तक पहुँचने मेहनत की इस संबन में विस्तिक जानकारी दी ये 14-15 की दरम्यानी राज जुलाई में इकटना होई थी जबकि हत्यार बंद अपरादियों ने एक कलेक्शन एजिंट जो एक्साइज की शॉब्स का कलेक्शन कर रहा था उसको रास्ते में रोख के अपनी गाड़ी में उसको जबरन बिठा लिये और उसका जो लगबग 31 लाख का कैश था उसको लूटके उसको रास्ते में गाड़ी से बाहर फेक के परार हो गए थी इस कटना की सूचना पर पुलिस पे द्वारा चारों दरफ नाके बंदी की गई और टीम्स पैना थी गई और यहाँ पर जिसने पॉसिबल रूट्स थे एग्लेट करने के उन पर पहला फोकस किया गया उन रूट्स पे जितने टीम्स रवाना हो सकती थी रवाना होई उन्होंने वहाँ के जितने सिंसी टीवी कैमेरे थे उनके फोटेजस के आदार पे पुलिस को काफी महत्पून लीट्स मिली पुलिस के मुताबिक लूट की वाज़ात का मास्टर मैंड संजय नगर छंड़ा चौक निवासी सेख अमज़द है और घटना को अमली जामा पहनाने में कोंडा गाओ निवासी, राकेश दिवांगन, इमरान अंसारी, पस्टिम बंगाल कोलकाता निवासी, शेख दानिष, राइपूर निवासी, मुहंबत साहीद और अजिन कुरेशी शामिल थे दानिष कोलकाता में अकराफ करने के बाद पिसले पाउंच वर्सों से लाइपूर में अपने किसी रिष्टेदार किया रह रहा था उलकाता पुलिस को दानिष की तालाद है पुलिस के मुताबिक सेख अमजद प्रसांद को पहले से जानता था उसने किसी बड़े रिकवरी एजेंट को लूटने का प्लान बनाया इसके बाद अमजद और उसे साथ हो ने प्रसांद को अपना शिकार बनाने फोकस किया बदमासों को जानकारी मिल गई की प्रसांद सराब दुकान से रुपए कलेक्शन करने का काम करता है इसके बाद इन बदमासों ने पता लगा लिया की शराब दुकान से पैसा कलेक्शन कर वापत लूटने में कितना समय लगता है इसके बाद बदमाफों ने 12 और 13 जुलाई को प्रसांद की रही की करने के बाद लूट की वाज़ात को अन्जाम दिया प्लिस को ऐसा एक लोकेशन मिला ऐसी एक कॉलनी का लोकेशन मिला जहां पर की जो अर्टिगा कार जिससे की घटना हुई थी उस घटना के कारिश करने वालों का वहाँ पर सोड़ी देरतक का ठहराव दिखाई दिया तो इसे लगा की हो सकता है अपरादी यहां के हो और वहाँ पर जो प्लिस का अपना इंफर्मेशन नेटवर्ग था नेटवर्ग के चलते कुछ ससपेट के नाम सामने आये इस इनविस्टिएशन को जारी रचते हुए इसमें से तभी 6 अपरादी इंवल्ड है इसमें से 4 जिइदलपुर में और 2 रैपुर में पुल मिलाखे 6 अपराजी पुलिस में कसटडी में लिये हैं और जो टोटल कैश था उसमें से माइनस 5 लाक बाकी 25 लाक से उपर का कैश पुलिस के दौरा जसका तस कलेक्टेट कैश रिकवर कर लिया गया है घटना के बाद पुलिस ने मुबाईल टावर के आसपास के काल डम कलेक्ट किया उसमें 6 संदिक से नंबर ऐसे मिले जो घटना के दिन प्रसान के इर्द गूज़त होना पाया गया इसके बाद पुलिस ने नंबर के आधार पर बदमासों के बारे में जानकारी उताई जानकारी में सभी के अलग-अलग ठानों में मामले दर्ज होने के बारे में पुलिस को जानकारी मिली इसके अलावा इन बदमासों के मुबाईल लोकेशन राइपूर संजैनगर के गोश्या मोहला में काफी देर तक होना पाया गया पुलिस जब अमज़़क के घर पहुची तो वा घर से जाय़ इसे बार पुलिस ने उसका लोकेशन ट्रेश किया तो उसका मोबाईल लोकेशन जगदालपूर होना पाया इसके बाद पुलिस की सक पुपता हो गई आरुपियों के बारे में पुक्ता जानकारी मिलने के बाद क्राइम ब्रांच पुलिस की दो अलग अलग तीमें बनाएं गई एक तीम को जगदलपुर रवाना किया गया और दूसरी तीम को राइपुर में आरुपियों को पकड़ने का तास्क दिया गया राइपुर में पूलीस ने तीन बदमास दानी, शाहीत और अजिन को गिरफ़तार किया जबकि अन्यतिन बदमास को पुलीस ने जगदल पूर पूर में गिरफ़तार किया इस घटना में कुल छे लोग इनवाल। थे चार लोग अपरादी और दो अपरादी जो थे वो कोंडा गाओं के से ये सभी अपरादी पूर में भी अपराद कर चुके हैं इसमें से एक जो है वो पूर में कलकता में उसके नाम पर कई अपराद हैं और वहाँ पर निगरानी बदमाश भी है वो जो रायपूर के और कोंडा गाओं क ये भी इनके पूर रिकॉर्ड्स हैं और काफी जादा सोची समझे तरीके से काफी पूर तयारी के साथ इन्होंने इसके रखी की थी योजना बनाई थी और जो कलेक्शन एजेंट है उसको फॉलो किया था दो गाडियों में और घटना के बाद जिस तरह से ये घटना को था इनके पूरे गैंग के उपर नेरो डाउन करके इतने कम समय में इनको अविरक्षा में पूलिस ने ले लिया है अमजद जगदलपुर में टाटा मोटस में काम करता है इसलिए वहाँ वह किराय के मकान लेकर रह रहा था घटना के दूसरे दिन अमजद अपने दो साथियों के साथ रूपए लेकर जगदलपुर आ गया था पुलिस ने जब उससे कड़ाई से पूछ ताच की तो उसने अपना अफराद कबूल करते हुए लूट की रकम पुलिस के हवाले किया हमज़न ने लूट की रकम को घर में कचरे के डिंबे में शिपा कर रखा था पुलिस की सटिक स्टेट्जिक और प्लानिंग के पदोलत एक बार फिर बड़ी काम्यावी भास लगी है पिछले मान नक्सलियों ने जिस कायराना धन से साथ जवानों को सहीर किया था पुलिस ने इस बात का आखिरकार बदला लही लिया हम बात कर रहे हैं 19 जुलाई को जन्तेवाडा में और विजापूर के जंगलों में हुवे पुलिस नक्सलियों मुढ़ेड की पुलिस नक्सलियों की मान में घुचकर 8 हाड़कोर नक्सलियों को घेर कर दिया पुलिस की इस कारवाई से साविस होता है कि वे अब बारिश के सिजन में भी नक्सलियों को धून धून कर मारेजिए एंटी नक्सल आप्रेशन एस्टी की माने तो वे बारिश के सिजन में नक्सलियों को खेर कर मानने के लिए तिन बिन्दों पर काम कर रहे हैं जिसमें कैम्पों की चुरक्षा ट्रेनिंग के अलावा सिमित और सयमी कारवाई है इसी आधार पर उन्हें बड़ी शफलता हाथ नगी है एक बहुत भी अच्छे इंपूट के उपर ये कारवाई की गई थी और जिसमें दंतेवड़ा के सिफ और डियार जी के लोग थे अभी वरसात में विशेशकर बहुत तीन चीज़े हमारे लिए बहुत इंपूर्टेंट है जिस पर हम लोग काम कर रहे है पहला है कि हमारे कैम्पों की सुरक्षा दूसरा है कि हमारा ट्रेनिंग और तीसरा है कि सीमित और सैयमित उपरेशन और इस सीमित और सैयमित उपरे उसके मौझूद भी जो है वो सिस्टेमाटिक तरीके से जो प्लान करके इसको एग्जिक्यूट किया गया है उसमें कमपनी के लोग हैं, दो तो कमपनी के लोग हैं, कैडर के लोग हैं, इनामी हैं और ये पोलिस के लिए बड़ी सफलता है बस्कर के घेने जंगलियों में नक्सलियों के खिलाप अभियान चलाना किसी चुनोती से कम नहीं है बारिश सूरे होते ही जंड कारेण में, नदी नाले उफान में हैं सण के खिजन भरी होती है, पहाणों में चड़ना मुश्किल होता है इस विशम परिष्टिसी में नक्सलियों को उनके मान में घुश करमाना एक बड़ी उपलब भी है और खाक्त और के जब बारिश में ऑपरेशन्स बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं क्योंकि टेरेंट डिफकल्ट हो जाता है पाड़ियां जो स्लिपरी हो जाती से सलने लगती है उसमें अपने आपको बचाना, संभालना, आगे बढ़ना और उसके बाद ऑपरेशन करना यह अपने आप में बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम होता है जिसको बहुत अच्छे तरीके से हमारे लोगों ने किया है नक्सली पूरी तरह से बैक फूट पर आ गए है बैक फूट में आने की वज़या से फुल्स उन पर लगातार हावियू हो रही है बता दें की पिछले च्छा मैने के भीतर पूलिस ने अठारा से ज़्यादा नक्सलीयों को ठेल कर ती है मारे गए नक्सलीयों में कई बड़े इनामी और हार्ड कोर नक्सली है एस पी की माने तो नक्सलीयों हर्चाद असेंबल कर बना रहे हैं वह पूरी तरह फेल है नक्सलीयों के कब्जे से जब तक की गई पेंगन की मारक छमता ज़्यादा नहीं है पुलिस को नक्सलीयों के पाथ से ऐसे गन होने की पहले भी कुछ ना मिली थी लेकिन आपरेशन के दावरान पुलिस ने पहली बार पेंगन जब की है माववादी अलग-अलग किसम के हतियारों को बनाने की कोशिश करते रहते हैं इंडिजिनेस तरीके से बनाने की एसेंबल करके ये कोशिश करते हैं उसके प्रयोग भी करते रहते हैं और यह जो pen gun है, pen gun का इस्तिमाल अभी तक इसके बारे में सुचना थी हमारे पास में और यह पहली बार सामने आया है short range का है, short range का इस्तिमाल करने वाला है और चुकि पहँचान में किसी हतियार की तरह नहीं दिखता है इसलिए छुपा के ले जाना बड़ा असान है इसको और इसका इस्तिमाल जो है, वो short range में किया जाता है इसका इस्तिमाल और यह जैसा बहार आया है, इसको चुकि क्या होता है कि indigenous जब बनता है चुकि उनमें वो जो smooth moment होना की muscle का वो होता नहीं है तो उसमें जो bullets निकलने की वैसा निकल नहीं पाते हैं और सिस्तम भी अपने आप में कौक जाता है, फस जाता है, वो काम नहीं कर पाता है लेकिन हमारे लिए तो बहुत ज़रूरी यह है कि किस किस किसम के modernization improvement वो कर रहे है उसको कैसे counter करना है और हम कैसे बहतर तरीके से उनको मार सकते हैं इसके उपर work out हम लो करते रहते हैं